नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? संडे मोटिवेशन मंत्रा में आपका स्वागत है और आज हम वापस से जुड़ गए हैं कुछ जीवन के स्किल्स को जानने के लिए, मोटिवेट होने के लिए, इंस्पायर होने के लिए। तो आज मैं आपको कुछ मेमोरी हैक्स बताने वाला हूँ कि अपनी मेमोरी को इम्प्रूव करने के क्या तरीके हैं। मेमोरी पावर पर लगातार मैं बोलता रहा हूँ, पहले भी कई बार बोल चुका हूँ और आज वापस से बहुत कम समय में बहुत छोटे-छोटे ट्रिक्स आपको बताने जा रहा हूँ। इन्हें नोट डाउन कीजिए, जीवन में अपनाइए और ज़रूर कमेंट बॉक्स में जुड़कर बताइएगा कि इन लेक्चर्स का आपके जीवन में क्या फ़ायदा हो रहा है, क्या आपके जीवन में बदलाव आ रहे हैं। पहली बात तो ये समझते हैं कि हमारी मेमोरी बनती कैसे है। हमारी मेमोरी बनती है जो कुछ भी हम अपनी सेंसेस से परसीव कर रहे हैं, जो कुछ भी आप अपनी इंद्रियों से बोध कर रहे हैं, वो आपके विचार, आपके मस्तिष्क और आपकी मेमोरी यानी आपकी याददाश्त का भाग बन जाता है। फिर भी कुछ तरीके हैं जिनसे अपनी मेमोरी को आप बढ़ा सकते हैं, अपनी मेमोरी को इंप्रूव कर सकते हैं। चार तरीके माने गए हैं मेमोरी इंप्रूव करने के लिए या चीज़ों को मेमोराइज करने के लिए। एक तरीका होता है सुनकर। जब आप किसी चीज़ को सुनते हैं, बार-बार सुनते हैं, तो वो आपको याद होने लगता है। सुनना, बार-बार सुनना। और अगर साथ में आप सुनकर विजुलाइज कर सकें, चीज़ों को देख सकें, विजुलाइजेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जिससे आपकी मेमोरी बनती है और वो परमानेंट मेमोरी में चली जाती है। तो सुनना, सुनकर विजुलाइज करना, मतलब सुनना और देखना। जैसे अगर आप फिल्मों के गाने, फिल्मों के डायलॉग सुनते हैं तो आप बिना नोट्स बनाए उनको याद रख पाते हैं लंबे समय तक। कैसे? और वहीं क्लास में जब कोई चीज़ आप सुनते हैं, कोई चीज़ आप पढ़ते हैं, तो आपको बहुत जल्दी भुला जाता है। उसके पीछे का कारण ये है कि अगर आपने क्लास में पढ़ाई की है तो उसको आप विजुअलाइज नहीं कर रहे हैं। पढ़ना, पढ़कर विजुअलाइज करना, सुनना, सुनकर विजुअलाइज करना, चीज़ों को लिखना, लिख करके विजुअलाइज करना, और बहुत इंपॉर्टेंट है बोलना, उस बात को बार-बार रिपीट करना। तो सुनना, देखना, बोलना, लिखना, ये चार तरीके हैं जिनसे हमारी मेमोरी बनती है। स्टूडेंट लाइफ में कई बार लोग क्या करते हैं कि चीज़ों को सुनते हैं, देखते हैं, लिखते हैं, लेकिन बोलते नहीं हैं। बोलने का काम दे रखा है टीचर को। तो आपकी मेमोरी 100% बन ही नहीं रही है। सुनेंगे, लिखेंगे, पढ़ेंगे और देखेंगे, विजुअलाइज करेंगे। जब आप ये चार काम लगातार रिपीटेडली करते रहेंगे, रिवाइज करते रहेंगे, तो आपकी परमानेंट मेमोरी में वो चीज़ चली जाएगी। तो टाइम निकालिए विजुअलाइज करने के लिए, टाइम निकालिए नोट्स बनाने के लिए, सिनॉप्सिस बनाइए, जॉट डाउन कीजिए और टू द पॉइंट चीज़ों को याद रखने का प्रयास कीजिए। और जब चीज़ें आपकी मेमोरी में हों तो किसी को बोल करके सुनाइए। ग्रुप डिस्कशन इसमें बड़ा रोल प्ले करता है अगर हम एजुकेशन की बात कर रहे हैं, स्टडी की बात कर रहे हैं। मेमोरी और विजडम मतलब याददाश्त और बुद्धिमत्ता, ये अलग-अलग दो चीज़ें मानी जाती हैं। लेकिन अगर आप किसी एग्जाम में बेटर परफॉर्म करना चाहते हैं, आप अच्छा स्पीकर बनना चाहते हैं, आप जो है बहुत अच्छे ऑरेटर बनना चाहते हैं, आप अच्छा लेखक बनना चाहते हैं, तो आपकी मेमोरी और विजडम ये दोनों ही जरूरी है। केवल विजडम काम में नहीं आएगी, केवल मेमोरी काम में नहीं आएगी।
तो इन कुछ चीज़ों को जीवन में अपना कर देखिए और उसके बाद मुझे बताइए कि कैसे आपकी मेमोरी इंप्रूव हो रही है। और जुड़े रहना आपके अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से, ताकि मैं आपको बताते रहूं छोटी-छोटी बातें जो जीवन में बड़ा बदलाव लेकर आएंगी। नमस्कार, जय हिंद।